नमस्कार, capital TV Bihar का खास शो पाटलिपुत्र की पॉलिटिक्स देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। बिहार में जिस खेल की चर्चा पिछले कई दिनों से की जा रही थी वो खेल आखिर हो ही गया। nitish kumar ने एक बार फिर से पलटी मार ली है। Nitish-Lalu के रास्ते अलग-अलग हो गए हैं और nitish kumar ने पीएम मोदी से जाकर हाथ मिला लिया है। bjp के साथ मिलकर नीतीश बिहार में सरकार बनाने जा रहे हैं। कल नई सरकार के शपथ ग्रहण की खबर है, पर सवाल यह है कि आखिर क्यों नीतीश ने लालू से मुंह मोड़ लिया? क्या पुत्रमोह में लालू हो गए तबाह? आगे क्या होगा tejashwiyadav का और क्या है आगे का आरजेडी का प्लान? आज बिहार में सियासी उलटफेर पर ही चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। ये जो सियासी उलटफेर हुआ है उसमें आरजेडी की कहाँ गलती रही?
धन्यवाद। देखिए, गलती तो इधर है, मानसिकता में। ये लोग अधर्मी लोग हैं, रामायण महाभारत से इन लोगों का तो कोई वास्ता है नहीं। एक से एक सूरवीर थे कौरवों के साथ, तो फिर भी क्यों हार गई ये कौरवों की सेना?
हम्म।
पुत्र मोह विनाश का सबसे बड़ा कारण है। कांग्रेस पार्टी बर्बाद हो गई। अभी देखिए समाजवादी पार्टी हर जगह, देखिए किस तरीके से उद्धव ठाकरे, ये सब बर्बाद होंगे एक के बाद एक। कारण, समय की पहचान राजनीति में बहुत ज्यादा जरूरी है। आपको क्या लग रहा है कि भाई सेना रखने से, ताकत होने से आप बाजी जीत जाएंगे? आपने जो काम किया वही तो आपके साथ हो रहा है। आपने बिहार की जनता, वहां पर नीतीश और bjp की सरकार चल रही थी, चल रही थी कि नहीं चल रही थी? इलेक्शन होता है, इन लोगों को ज्यादा सीटें आती हैं, आप लोगों को कम सीटें आती हैं। तो जनता का आशीर्वाद, जनता का वर्डिक्ट क्या था? वर्डिक्ट था कि nitish kumar और bjp वहां पे शासन करे। आपने बदल दिया। क्यों बदला? पुत्र मोह। जनता के वर्डिक्ट को भगवान का आशीर्वाद अगर जो नेता नहीं समझेगा और अपने आप को उससे भी ज्यादा अकलमंद समझेगा, लोभ के बस, लालच के बस, बुद्धिहीनता की बस, तो वो तो नपेगा, यही हाल होगा। इसको कहते हैं लालू यादव ये भात भी न खाएंगे और जात भी गंवाएंगे। प्लेन nitish kumar के साथ आप आए किस लालच में? क्या डील थी कि भाई नीतीश बाबू को भेज देंगे प्रधानमंत्री बनने की लड़ाई में, वो देश के नेता बन जाएंगे और अपन बेटवा के CM बना देंगे, है ना। दूसरा आपको और इल्लू और बाकी जितने अगर के भाषण देने वाले हैं, ये सब दलाल किस्म के लोग हैं, ये सब दलाल किस्म के लोग हैं। Bihar इसलिए गर्त में गया है कि यहां शासन करने वाले लोग अपनी तुच्छ स्वार्थ की वजह से माल कमा लो तो जमीन खरीद लो, आ गया फैसला,
जी। हम्म।
भाई आरोपी हो गई लालू का खानदान, अब हिसाब किताब देना होगा राउज एवेन्यू कोर्ट में। भाई आरोपी बन गए पूरे खानदान का पूरा का पूरा कुनबा, सब नपेंगे इस घोटाले में। लालू यादव खूब नप, ये तो भाई ये तो फ्रॉड है ना। मीटिंग कर रहे हैं तो इंडिया गठबंधन की मीटिंग कर रहे हैं, देश में कौन प्रधानमंत्री होगा ये, और बाहर कहाँ आए हैं तो हमारी तबीयत खराब है।
हम्म।
ये देश तो चिरकुटों की तरह चल रहा है, कोई सभ्य डेमोक्रेसी होता तो सारे लोग, जो लोग देश चला रहे हैं, जो पूरा सिस्टम ये लुंज पुंज तरीके से चलता है ये सिस्टम, दुनिया का कोई भी सभ्य देश होता, अमेरिका होता, लालू यादव बाहर निकलते क्या? कोर्ट से कन्विक्शन हो गया, जेल में डालो, तबीयत खराब है हॉस्पिटल में रखो, हॉस्पिटल से छूट गए तो जेल में वापस, नेतागिरी करने के लिए। और कैसे कैसे लोग हैं Bihar में, मैंने कन्विक्टेड आदमी को आप आज आरजेडी वालों ने क्या कहा, लालू यादव लेंगे फैसला। तो जब फैसला लेने वाला खुद जो है भ्रष्टाचार का कन्विक्टेड आदमी हो तो उस समाज से क्या एक्सपेक्ट किया जाए, और उनके साथ हाथ मिलाने वाला nitish kumar से क्या एक्सपेक्ट किया जाए। और nitish kumar बार बार जो अल्टी पलटी कर रहे हैं, सारे लोग कह रहे हैं भाई पलटी मारे पलटी मारे, ठीक है भाई पलटी मार है, ले भाई पलटी मारने का जगह देता कौन है, जगह देता कौन है? ये तो bjp वाले ने दिया, अभी पलटी मारे bjp वालों ने दिया, पिछली बार पलटी मारे तो लालू यादव ने दिया। तो लालू यादव से कोई अपेक्षा नहीं है भाई, वो पलटना चाहता है और नीचे गड्ढा खोद दोगे तो पलटी मारेगा नहीं मारेगा। आप क्या करते हो, गद्दा बिछा देते हो कि आओ मारो पलटी, तो ये कहानी है। लेकिन ये लोग गए थे तो टूटा क्यों? टूटा इसलिए, ये तमाम खबरें अब समझ में आ रहा है nitish kumar को बदनाम करने के लिए, बताने के लिए कि याददाश्त चली गई है तो आ, याद नहीं रहता है, इनका दिमाग ठीक नहीं रहता, ये सब ये प्लांट किया गया कि अब आप छोड़ दीजिए, मेरा बेटा को बना दीजिए।
मतलब nitish kumar का मानसिक संतुलन ठीक है?
भाई मानसिक संतुलन जो रहे नहीं रहे, जो लोग अभी रिश्ता बना रहे हैं, जो रिश्ते में थे, उनको जवाब देना चाहिए, उनको जवाब देना चाहिए, भाई मानसिक संतुलन खराब है। तो लालू यादव का उसको मुख्यमंत्री बनाए हुए थे? अभी बीजेपी वाला कह रहा था कि भाई मानसिक संतुलन खराब है, तो क्या अभी अपना नेता मान रहे हो उसको? कुल मिलाकर के क्या है? कुल मिलाकर के ये पार्टी वालों ने ये समझ लिया है कि बिहार की जनता मूर्ख है और मूर्खता करती है बिहार की जनता, इसीलिए तो भाई चोरी कर लिया, कन्विक्ट हो गया, फिर भी नेता है, फिर भी नेता बने हुए हैं। झूठ बोल रहा है कोई, बार बार झूठ बोल रहा है, दगा दे रहा है, अल्टी मार रहा है, पलटी मार रहा है, आज फिर भी नेता है। एक उस तरह के लोगों को फैसिलिटेट करता है पीछे रह के, मुख्यमंत्री नहीं बनेगा, डिप्टी सीएम बन के, ये बन के, वो बन के, वो भी तो जनता के साथ छली कर रहा है।
जी, वो तो बिहार का दुर्भाग्य है।
दुर्भाग्य, आज बिहार इस गर्त में क्यों पहुंचा? इन्हीं लोगों की वजह से। लेकिन nitish kumar से रिश्ता टूटा क्यों? अब जो कहानी आ रही है कि इनकी जो डील हुई थी, ये उपेंद्र कुशवाहा जो पूछ रहे थे भाई डील बताओ क्या हुआ, वही जो पिछली बार पलटी मारे थे, जो घर गए थे पैदल चल के नीतीश बाबू, तो तुम लोगों के बीच डील क्या हुआ था, डील बताओ क्या है।
जी,
अब ये आज तो इस्तीफा, कल शपथ, तब ये डील बताएंगे आरजेडी वाले कि ये डील हुआ था।
<laughs> तब खुलासा करेंगे।
हाँ, क्या डील था? जो आरजेडी के ही सोर्स बता रहे हैं कि दो महीने तक हम मुख्यमंत्री रहेंगे और उसके बाद लालू यादव, कांग्रेस पार्टी सब लोग मिलके इनको राष्ट्रीय राजनीति में लेकर के आएंगे, मोदी के खिलाफ इनको देश भर का चेहरा बनाएंगे, प्रधानमंत्री के रूप में इनको पेश किया जाएगा। और इनका अपना कैलकुलेशन था कि पिछली बार तो पुलवामा की वजह से जीत गए थे, इस बार जनता बड़ा नाराज है, मोदी इस बार वापस नहीं आएंगे, तो जब इस देश में देवगौड़ा बन सकते हैं, बीपी सिंह बन सकते हैं, चंद्रशेखर बन सकते हैं और आई के गुजराल टाइप का आदमी बन सकता है जिसके पास एक भी सांसद नहीं हो, तो हम क्यों नहीं बन सकते? तो इस लालच में वो साथ गए। अब हो गया दो महीना हो गया, तीन महीना हो गया, अब ये फेविकोल तो बड़ा तगड़ा है ना नीतीश बाबू के पास, अब वो चिपके हुए रहे। अब ये रिश्ता इसलिए खराब हुआ क्योंकि लालू यादव लगातार दबाव डाल रहे थे कि मेरे बेटे को बना दो आप, अब आप जो है राष्ट्रीय राजनीति में जाइए, अब मेरे बेटे को बना दो, अब मेरे बेटे को बना दो। अभी लाख आखिरी बार जो ठंडा में ठुठुरते ठुठुरते गए, आखिरी बार वही बातचीत हुई कि आप कीजिए, तो हाँ, तो nitish kumar ने साफ कहा कि भाई आपने हमें संयोजक बनवाया। और दूसरा जो इंपैक्ट आ गया, ये जो रामचंद्र जी का जो प्रभाव समाज में पड़ा, मैं भी बिहार गया हुआ था, जिस रास्ते में निकला कम से कम दो सौ ढाई सौ किलोमीटर हमने रोड से ट्रेवल किया वहां। हर गांव, हर दुकान, हर जगह ये गेरुआ झंडा जो है वो नजर आ रहा है। सिर्फ मुस्लिम बस्तियों को हटा दे तो पूरा भगवा मैं हो गया, जय श्री राम मैं हो गया है पूरा बिहार। अब इनको समझ में आ गया कि भाई
लोग तो ये कह रहे हैं कि भगवान श्री राम का न्योता जो अस्वीकार किया इन लोगों ने, उसी का असर दिखाई देने लगा है और नीतीश पलटू राम हो गए हैं।
देखिए, बिल्कुल वो बिल्कुल मैं तो बार बार कहता हूं कि आपसे गलती भगवान करवाते हैं, मती मार देते हैं। तो ये जो असर आ रहा है, अब nitish kumar को भी समझ में आ गया कि भाई ये तो 2024 तो खत्म है खेल, 2024 का खेल खत्म है। तो उन्होंने कहा कि भाई अब रिश्ता जो है हटा लेते हैं। और यही बात उनके सांसदों ने कहा कि लालू यादव के साथ तो लड़ते हुए आए हैं, किस मुंह से हम वोट जाकर के मांगेंगे, और ये गलती हो जाएगी हम लोगों से कि अगर हम मोदी के साथ ना लड़ करके अलग इन लोगों के साथ लड़ते हैं, हारेंगे तो बहुत बेइज्जती होगी, पार्टी टूटेगी सो अलग। और उधर सीट बंटवारे के ऊपर पेच इसलिए फंसा हुआ, लालू यादव कांग्रेस पार्टी को ये लगता था कि कब पलट जाए, भाई उसको जितवा भी दें, दस सांसद अगर उसके हो जाते हैं तो, तो कभी भी उधर चला जाएगा मंत्रिमंडल के चक्कर में। तो ये सारी चीजें हुई है। मतलब लालू यादव ने अपने बेटे को मुख्यमंत्री बनाने के लिए ये सारा दांव पेच किया और nitish kumar को जब ये समझ में आया जब इन लोगों के साथ ज्यादा दिन तक हम चीफ मिनिस्टर नहीं रह पाएंगे, ये लोग हमारी पार्टी को तोड़ करके एन केन प्रकार वो जिद है लालू यादव की कि बेटा को बनाना ही बनाना है। अभी भी क्या कह रहे हैं, अभी मेन खेल होना बाकी है, तो अब देखेंगे भाई क्या खेल होता है। छह महीने से गवर्नेंस तो चल नहीं रहा, सरकार के नाम पे कुछ नहीं चल रहा वहां पे, सारे लोग कुर्सी, कोई प्रधानमंत्री बनने के लिए, कोई मुख्यमंत्री बनने के लिए इसी दांव पेच में लगे हुए हैं। तो ये इस वक्त चल रहा है, कौन मुख्यमंत्री बने, किसकी सरकार आए, कोई फर्क आम बिहार की जनता उसके जीवन में कुछ पड़ रहा है नहीं। दुख था, सड़ा हुआ गला हुआ सिस्टम था, वो पहले भी था, अभी भी है। और इस सड़े गले सिस्टम की जिम्मेदारी बिहार गर्त में है, उसके लिए सब लोग जिम्मेदार हैं जिनको हम लोग वोट देकर के भेजते हैं, जो आरजेडी वाला हो, वो जेडीयू वाला हो, बीजेपी वाला हो, ये अम हम वीआईपी पीआईपी, ये सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, इनका एक ही काम है बिहार की जनता को बेवकूफ बनाना।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो नीतीश बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाने वाले हैं। कल शपथ ग्रहण की खबर है। नीतीश और राजद के बीच में पिछले कई हफ्तों से खटास चल रही थी, जिस पर अब मुहर भी लग गई है। कहा लालू यादव अपने बेटे को मुख्यमंत्री बनाने के सपने देख रहे थे, पर सपनों में पानी फिर गया। नीतीश के इस एक्शन से आरजेडी में मातम पसरा हुआ है। अब देखना होगा आगे कैसे लालू तेजस्वी अपनी पार्टी को संभाल पाते हैं। आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए Capital TV Bihar. नमस्कार।